आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं की WhatsApp पढ़ेजा हुआ फॉटो वीडियो या मैसेज को कैसे डिलीट करते हैं तो इस वीडियो को देखते रही है तो नमस्कार दोस्तों कुईक इंडिया चेनल में आपका स्वागत है तो चलिए शुरू करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फोन में वार्टेप को ओपिन करना होगा वार्टेप ओपिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा जैसा कि आप देख पा रहें तो यहां पर आप देख सकते हैं कि आपर मैसेज को भेज दिये हैं अगर आप यहां पर फोटो भेजे हो तो यहां पर फोटो पर किलिक करना है अगर आप यहां पर वीडियो भेजे हो तो वीडियो पर किलिक करना है अगर आप मैसेज भेजे हो तो यहां पर मैसेज पर किलिक करना है इन तीनों चीजों में से आप कोई भी चीज भेजे हो तो यहाँ पर आपको simple delete करने के लिए उस चीज पर थोआ दिर ओंगली रखना है और यहाँ पर जैसी ओंगली थोआ दिर दवाक रखेगा उसके बाद यहाँ पर आपको एक box type का option दिख जाएगा और यहाँ पर देख सकते हैं कि आप दिबाक option पर जैसी किलिक किजेगा यहाँ पर आपको एक delete option मिलेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर delete के लिए तीन option दिया गया है अगर आप कोई भी चीज भेजते हैं और यहाँ पर तुरंत उसको delete करने जाएगा 7-8 मिनट के अंदर में उसको delete किजेगा यहाँ आप आपको 3 option मिलेगा लेकिन आप उसको थोडा देर के बाद 7-8 मिनट के बाद जब delete किजेगा तो आप आपको delete for me का option मिलेगा यहाँ पर चलिए इस tीतने option को आपको बारी-बारी से समझाते हैं यहाँ पर delete for me पर click किजेगा यहाँ पर यहाँ message क है तो वह चीज दोनों तरफ से डिलीट हो जागा उसके पास से यह नहीं जागा यह पर अपके पास नहीं तुना तॉसन चीज के डिलीट कर सकते हैं तो आप कोई भी चीज आप सेंड किया हैं उसको आप सel धेर लख दबा के यहां पर आप संब यहां पर बॉक्स पे क्लिक करके उसको आप असानी से डिलीट कर सकते हैं तो आपको देख सकते हैं कि आप कोई भी चीज इसी तरह से डिलीट कर सकते हैं अगर आप फोटो भेजे हो वीडियो भेजे हो या आप किसी एसमेस जो भी चीज भेजे हो आप आप असानी से उसको इ करें और चैनल को जरू सब्सक्राइब करें धन्य बाद